आपको नदी के पार जाना है, कौन सी नाव चुनोगे? नई नाव चुनोगे या पुरानी नाव चुनोगे? या ऐसी नाव चुनोगे जिसमें छेक हो रहे हैं, जो डूब सकती है, बहुत पुरानी है? फैसला आसान है ना, कोई परेशानी तो नहीं है फैसला लेने में। तो फिर आप क्यों उम्मीद करते हो कि परेशानी के समय में, मुश्किल के समय में जब आपका जहाज डूब रहा हो, लोग आपका साथ निभाएंगे, आपके जहाज पर चढ़ के आपके साथ आगे जाएंगे? हर इंसान एक यात्री है, उसको नदी को पार करना है उनके हिसाब से। उनकी जरूरतें हैं, भाव हैं, उनके गोल्स हैं, विजन है, इच्छाएं हैं, वासनाएं हैं, जिम्मेदारियां हैं। तो आप कैसे उम्मीद कर सकते हो कि आपके डूबते जहाज को वो लोग सहारा देंगे, उसके छेदों को वो भरेंगे, आपका साथ निभाएंगे? गलती उनकी नहीं है जो आपका साथ छोड़कर जा रहे हैं, गलती आपकी है जो उनसे उम्मीद लगाकर बैठे हो। आप परेशान हो तो सबके पास कारण है परेशान होने के। आपकी प्लेट में रोटी नहीं है तो उसकी मर्सिडीज की सर्विस होनी है, वो उसी को लेकर परेशान है। उतना ही परेशान है जितना आप हो, क्योंकि उसने अपने मन को उस हिसाब से ट्यून करा हुआ। ज्यादातर लोग उस नदी को पार ही नहीं करेंगे, प्रयास ही नहीं करेंगे, पर आपकी टूटी हुई नाव में नहीं चढ़ेंगे। वो अपने जीवन को कुछ समय के लिए रोक देंगे, खड़े हो जाएंगे एक जगह पर, आपका साथ नहीं निभाएंगे, आपकी सहूलियतों को त्याग देंगे। यही इस दुनिया की फितरत है। दोस्तों, ये जीवन एक यात्रा है, हर इंसान एक सहारे की खोज में है जो उसको नदियों को, जंगलों को, पहाड़ों को पार करा दे। सब अकेले पार करने से डरते हैं, सबको साथ चाहिए और मजबूत साथ चाहिए। तो हर इंसान एक दूसरे का फायदा उठाने में लगा हुआ है। प्रेम भी सहूलियतों का दूसरा नाम है। निरंतर सहूलियतें जब मिलती हैं उसे हम प्रेम कह देते हैं। मुझे इनसे बहुत प्रेम है। क्यों प्रेम है? सालों से सहूलियतें दे रहे हैं बिना कुछ लिए। यह होता है इस दुनिया में प्रेम। मैं मानता हूं कि सौ में से एक इंसान ऐसा होगा जो बुरे समय में आपके साथ खड़ा रहेगा, डूबती नाव में भी आपके साथ जाएगा, आपकी रक्षा करेगा। होते हैं ऐसे लोग, लेकिन कितने प्रतिशत होते हैं? सौ में से एक इंसान ऐसा हो सकता है, उस बेसिस पर जीवन के फैसले तो आप नहीं ले सकते। अज्यूम तो नहीं कर सकते कि ऐसा इंसान ही मुझे मिलेगा। जब तक बुरा समय नहीं आएगा, बिल्कुल बुरा समय नहीं आएगा, तब तक आपको उस इंसान की परख ही नहीं हो सकती। तो आप अज्यूम तो नहीं कर सकते ना कि वही इंसान मेरे जीवन में है। खाली अच्छे समय में किए हुए वादों से, मुस्कुराहटों से आप जज तो नहीं कर सकते। तो दोस्तों, अकेले रहने की आदत होना, अपने आप से मित्रता करना, आत्मनिर्भर बनना कि मैं बिल्कुल अकेला पड़ जाऊं तो अपना निर्वाह चला लूंगा, इमोशनली भी फिजिकली भी, अपना गुजारा अकेले चलाने के मैं लायक हूं। यह एकल दूसरापन नहीं है, यह दुनिया के प्रति रुसवाई नहीं है, यह समझदारी है। यह सिर्फ आत्मनिर्भरता है कि आपको बुरे वक्त में किसी की जरूरत ना पड़े, किसी के सहारे की आदत ना लगे, उनके बिना जीवन का गुजारा ना चला पाओ और अटक ना जाओ। उस समय भी मुस्कुराते हुए या रोते हुए आगे बढ़ते चले जाओ।
टूट के बिखर ना जाओ। इसका मतलब यह नहीं कि आज ही लोगों को त्याग दो, उनकी सहूलियतों को त्याग दो, बिल्कुल अकेले पड़ जाओ, इसका मतलब यह नहीं है। इसका मतलब यह है कि जीवन के किसी भी क्षण अकेले जीना पड़े, रहना पड़े तो रह लो। जीवन के उतार चढ़ावों में इधर उधर ना देखो, कौन है कौन है, कौन नहीं है, क्या होगा, क्या नहीं होगा। आपको अपने बुरे वक्त में लोगों के आगे भीख ना मांगनी पड़े। जिस इंसान ने आपके साथ गलत किया है, उस परिस्थिति में लेकर आया, उसके आगे भीख ना मांगनी पड़े। जैसे आपके पति या पत्नी ने आपको धोखा दे दिया, चीटिंग कर दी, किसी और इंसान के साथ संबंध बना लिए, लेकिन आप अकेले पड़ने से डर रहे हो। मैं बच्चे कैसे संभालूंगा, मैं खर्चा कैसे चलाऊंगी, उसी के हाथ पैर जोड़ लेती हूं या जोड़ लेता हूं, और वो इंसान और चौड़ा हो जाएगा। अब तो वो खुल के ही हरकतें करेगा, वो समझ जाएगा कि आप उस पर निर्भर हो, अपना गुजारा नहीं चला सकते, मजबूर हो, आपको अपना गुलाम बना लेगा और बुरी गत कर देगा। दोस्तों हमेशा ध्यान रखना, चूहे ही इकलौते ऐसे जीव नहीं होते जो डूबते जहाज को छोड़कर भागने की कोशिश करते हैं। उन्हें तो वैसे ही बदनाम किया हुआ है। इंसान कम नहीं है। अगर आप लोगों पर बहुत ज्यादा निर्भर रहोगे, वो है तो मेरा जीवन है, वो है तो जीवन चल रहा है, उनकी ये सहूलियत है तो जीवन चल रहा है, तो लोग तो परमानेंट है ही नहीं। प्रकृति आपको बार बार दिखा रही है किसी की भी मृत्यु हो सकती है, किसी से भी बिछड़ सकते हो, यही सच है। तो जैसे ही वो इंसान जाएगा, उसके जाने से मत डरो, उसको अपनाओ कि वो इंसान कभी जाएगा, छोड़ के जाएगा या चले ही जाएगा, तो कैसे जियोगे? टूट के बिखर जाओगे, बहुत ही कमजोर पड़ जाओगे। और जब तक वो नहीं जाएगा उसके जाने से डरते रहोगे, ये चला तो नहीं जाएगा, चला तो नहीं जाएगा, मोह में फंसे रहोगे। चाहे वो इमोशनल नीड्स हो, फिजिकल नीड्स हो, कोई सहूलियत हो। अगर आप आज अकेले पड़ जाओ तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको आगे का रास्ता दिखे ही ना, समझ में ना आए कि कहां चलना है। जैसे कि एग्जाम्पल लेता हूं, हमेशा आप अपने पति पत्नी या माता पिता के साथ ही ट्रैवल करते हो, सफर पर जाते हो, रास्ता वही देखते हैं, सब कुछ वही देखते हैं। तो इतने भी अंधे मत हो जाओ, उन पर निर्भर मत हो जाओ कि रास्ते को समझो ही ना। कल को आपको अकेले चलना पड़े तो एक जगह खड़े हो जाओ, या कोई मिसगाइड कर दे या खो जाओ। इतनी तो रास्ते की समझ होनी चाहिए कि अकेले भी आ जाओ तो उस रास्ते को पार कर जाओ। तो हमेशा एहसास रखो कि जब मुश्किल समय आएगा, जरूर आएगा, आना तय है, उस समय मैं अकेले पढ़ूंगा ही पढ़ूंगा, चाहे ना भी पढ़ो, एहसास करो उस समय मैं बिल्कुल अकेले पड़ जाऊंगा। मेरे अंदर इतनी काबिलियत, समझ, स्किल, नॉलेज होनी चाहिए कि मैं उस समय का सामना करके आगे बढ़ पाऊं, अपनी बोट को रिपेयर कर पाऊं, इतना मैच्योर समझदार बन पाऊं कि यात्रा को अकेले तय कर लूं। तो आज चाहे आपकी अमीर घर में शादी हो गई हो तो भी आत्मनिर्भर रहो, जो पढ़ाई लिखाई की है उसका इस्तेमाल करो, काम करो। चाहे आज आपकी बीवी सारे काम घर के करती हो, बच्चे भी संभाल लेती हो, खाना भी बना लेती हो, तो भी खुद भी करना सीखो।
खाना बनाना आपको भी आना चाहिए, बच्चों को संभालना आपको भी आना चाहिए। आज आपके माता पिता आपका सारा खर्चा उठा रहे हैं, बहुत कुछ है उनके पास, तो भी गारंटी कोई नहीं है। अपने दम पर भी जीना सीखो, अपने आप को इतना मजबूत बना लो, कुछ समय के लिए सोच लो कि जो वो दे रहे हैं वो खत्म हो गया तो कैसे चलेगा मेरा गुजारा। आज कोई इंसान आपको हर चीज में गाइड कर रहा है, आपके सारे फैसले ले रहा है, अच्छे से ले रहा है, तो भी एहसास करो कल कोई ये चला गया मैं फैसले कैसे लूंगा। आज ही अपने दम पर फैसले लेना शुरू करना होगा मुझे। कोई आपका एम्प्लॉय भी है, वो सारे काम बहुत अच्छे से करके दे रहा है, आपके लिए डिजाइनिंग कर रहा है, लोगों से मार्केटिंग कर रहा है, बात कर रहा है, आपको लग रहा है जीवन आसान हो गया, सब कुछ मैनेज कर रहा है, तो भी वो काम आपको आने चाहिए। उनका हिस्सा बनो, सीखो, समझो। कल को वो चला गया, उसने अपना काम शुरू कर लिया, आप तो फंस जाओगे। और ऐसा मैंने बहुत होते देखा है। सारे कस्टमर उस एम्प्लॉय ने सेट कर लिए, अपना नया काम शुरू कर दिया, आपको डील करना आता है नहीं, फेल हो गए। तो आत्मनिर्भरता जरूर होनी चाहिए, ये एहसास जरूर होना चाहिए कि कभी मैं अकेले पड़ जाऊंगा, उस समय मैं कैसे करूंगा, कैसे डील करूंगा, कैसे आगे बढ़ूंगा। इतना मुझे किसी पर निर्भर नहीं होना कि उसका सहारा हटते ही मैं जमीन पर गिर जाऊं। फिर भी मैं ये कहूंगा कि ऐसा नहीं हो सकता कि हम बिल्कुल ही अकेले जीना शुरू करते हैं, दूसरों पर रिलाय करना ही बंद कर दे, सारे काम ही खुद करने लगे, ऐसा नहीं होगा, प्रैक्टिकली असंभव है। यहां तक कि मैंने एक डॉक्यूमेंट्री देखी थी, एक इंसान माइनस पचास डिग्री की सर्दी में बिल्कुल बर्फ में जंगलों में अकेला रह रहा था, न जाने कितने सालों से अकेला रह रहा था, तो भी कभी कभार उसे लोगों की आवश्यकता पड़ती थी। कभी कभार लोग आके उसका हालचाल पूछ जाते थे, कुछ वस्तुओं की आवश्यकता लोगों से उसे पड़ती थी। तो आवश्यकता सबको दूसरों की पड़ेगी, पर हम उस आवश्यकता के सहारे नहीं जी सकते। जैसे वो बुजुर्ग इंसान वह माइनस पचास डिग्री में अकेले रहता है, लोग आते हैं कभी कभार पूछने के लिए, कुछ देने के लिए, लेकिन ना आए तो भी वो मर नहीं रहा। उसने अपने आप को इतना आत्मनिर्भर बना रखा है, अपना इतना अरेंजमेंट करा हुआ है रिसोर्सेस का कि गुजारा चलता रहेगा। आगे पीछे वो शहर जा सकता है, अपना काम निकाल सकता है, जबकि उसकी परिस्थिति हमारी परिस्थितियों से बहुत कठिन है। एक बार मेरे कहने से मानसिक तौर पर जिस भी इंसान से जो सहूलियत मिल रही है उसको हटा दो, फिर अपने आप को देखो कि मैं कैसे डील कर रहा हूं, क्या कर पा रहा हूं, कैसे गुजारा चला पा रहा हूं। जितने भी लोग हैं आपके आसपास जो सहूलियतें दे रहे हैं, एक एक करके उनकी सहूलियतों को हटाओ, खुद को अकेला रखो और देखो कैसे गुजारा चला पा रहे हो। नहीं चला सकते तो आज ही सीखो, तैयार रहो। इससे आप मजबूत भी बनोगे, लोगों को खोने से बहुत ज्यादा डरोगे नहीं, जीवन में कभी टूट के बिखरोगे नहीं, मजबूती के साथ अपना जीवन जीते चले जाओगे। Thank you and all the best.